पाठधार, भूख थिये भून्डी भी, पन्नालाल पटेल, साहित्य प्रकार, नवल कथा खंड आपना देश ना नागरी कोनो एक मोटो समुह अमीर छे, तो बीजो मोटो समुह गरीब छे अमीर विचारे छे, शू करिये तो भूख लागे, गरीब विचारे छे, भूख लागे, त्यारे शू करिये अमीरो पासे 32 जातना पकवान छे, पन भूख नथी लागती, गरीबो पासे पेट पूर्टुं खावानू नथी, भूख तो लागे छे पन तेने संतोश्वा माटे पूर्तू अनाज नथी भूख मानवीना हाड मासने गाड़ी नाखे छे पन भीख तो मानवीना आत्माने हणी नाखे छे मित्रो भूख लागी होवा छता हुँ भीख नहीं मागू एवु कहता एक खेडुत नी खुमारी नो पाठ जोईये पाठ ना लेखक पन्नालाल पटेल छे तेमनो जन्म साथ पाज ओगणी सो बार ना रोज अने तेमनो आवसान छ चार ओगणी सो नेव्याशी ना रोज थयु हतूं मानवीनी भवाई मलेला जीव अने वडामना एमनी नोंध पात्र नवल कथा होचे जारे सुख दुखना साथी वात्रकने काठे अने औरता तेमना वार्ता संग्र होचे तेमने रणजीत राम सुवर्ण चंद्रक तथा साहित तेनो भार्तिय ग्ण्यान पीठ पुरसकार एनायत थया हता प्रस्तुत पाठ तेमनी मानवीनी भवाई नवल कथा माथी लेवामा आव्योशे तेनो साहित ते प्रकार नवल कथा खंड़ छे आशा हती के बार-बार मासनो गयलो मेह जेठना पाचला पंदरो मा तो जरूर आवशे पड़ कौन जाने के मेग राजा तो उंगी गया के पची एमने पाणी खूटिया के वलती वक्ते ए वाटो लांबी पड़ी धर्ती पर मौत नो वर्साद वर्सी रहो वन मा ने खेतरो मा बजार मा ने शेरियो मा ज्या जूओ त्या मानवी ना मड़ाज मड़ा क्या बालबा ने क्या दाटवा पची कान, सूतक ने सरावानी तो वातच क्या रही पाचल रहेला तो संबंधी ने आगल कर्यानी राहत अनु भवता हता खुश तता हता गणवा रहा न देखवा न दाजवा पाचला पंदरों मा एटले महिनाना अंतिम पंदर दिवसों मा कान एटले मरण पाशल रोमू ते सूतक एटले मरण प्रसंगे पालवा मा आवती आभड छेड अने सरावूं एटले श्राध करूं अरे काडू सर्खा ने तो अदे खाई जावती हती रंचोड भाई ने शंकरदा छूट्या आदुख मा थी भूख मा थी अरे रे एतो अमरिया थाई गया ने रहा आपण कौण जाने क्या लगी करम मा भूखे टलवलवानू हशे फेलू अनाजे खुटियू ने वाणिया ने त्याँ थी बीजू नही मागू शेट करीने आनेला बे मन कोदराय जेमा अडधोतो कचरो ने ते पाछा मेना धोई धोई ने दम निकडी जाएवा ए राजू, काकाजी, सासू, सासूना त्रण छोकरा भली ने पोते, आम आठ मानसोने केटला दिवस चाले? कोदरी, एटले एक अनाज अलबत्ते एक तरफ अनाज घट्टू गयूं, तो बीजी बाजू सासू मूहा ने काको जी नानकडी भत्री जी ने आगल करी ढलता थाया कालू एक बाजू खुश थातो, तो बीजी बाजू दुखी एटलू थायो, आ वगर काम ना जीवे छे, ने काम ना मरी जाये छे अशाड ना आबला चोक्खा चट, धोर ढाकर ने मानवी विनाना पाधर पर पिला खेतरो जोईलियो, दूर दूर ने क्षिती जो सुधी, वादलानू नाम निशान नहतू, जरे ताप तो, अरे, वैशाख जेठना तड़काय, आ अशाडिया ताप आगल तरणा तोले हता पाधर, इटले पाधर, अथवा गामनी बाहर नू मैदा अनाजना ढगलाने स्थाने, लाशोना ढगला हता, दफन काण के सूतक जेवी क्रियाओ पाण थती नहती, मानसोना आवा हाल होई, तो पशुपंकियों नी दशा केवी हशे, उनालाना तड़का करता, क्या एवटी जाए, एवो अशाडिनो तड़को हतो पड़ा तरफ डेगडियानू महाजने विचार मा पड़ी गव। डेगडिया रहेला मानविय, अरे धराईने खाता हता, एवा महाजनो ए मरवा माड़या, पची एतो अतिश्य ताप ने लिधे, कि परदेश मा थी आवी पहुँचेला डेगडियाना वतनी, सुन्दर जी शेठे कहुँ, एमे होई, अब भूख्या खेडू तोनो निशासो पड़ेओ, डेगडिया इटले गामनू नाम, दुश्कार ना कपरा समय मा गरीबो भूखने लिधे, उश्कल प्रमाणमा मरता हता, तो जेमनी पासे अनाज हतु, धराईने खाता हता, तेवा लोको गर्मीने लिधे मरता हता, पण गामना सुन्दर जी शेठ, जे परदेश मा थी आव्या हता, तेमनू मानवू हतु, आ महल जनोना मरवानू कारण, आ भूख्या खेडू तोए, जे निसासा नाख्या एछे गमे तेमपन, डेगडियाना महाजने सुन्दर जी शेठ नी वात ध्यान्ती साम्बली वर्साद नहीं हावे, तो तो आपन जेनी जेनी पासे धान हशे, ए नथी जिव्वाना नियावशे तो आना आज मानवी एकनू अनेक गणू पकवी आपना छे, आपन कई हल हाकवाना ओचा छिये ने डेगडियाना महाजने उठार माथी धान काड़ी आपनू कबूल करियू किम्मत पण अर्धीदली दी, अर्धो भाग धरम मारागी जोके शरू-शरू मा तो धरमादू खानार बहु ओचा निकड़या पन दिवसे दिवसे संख्या वत्ती चाली, भूखे टेक ने ठोकरे चड़ावी जेने जीव छे एने जमवू बड़े, मानसनी ए प्रक्रुती छे भोजन वगर ते जीवी न शके आ दुशकाल मा गणा एवा पन मानसो हता, जे धरमादा मा अपाता अनाजने भीख गणावता एवा पन खेडू तो हता, जे ओ मानता, क्या धरमादा मा अपातू अनाज अमारू छे अमारू होई, अने ये लेवा पाचो हात लंबावानो भले मरी जहिए, पण मांगवा नहीं जहिए खेडू तो आवी टेक लईने बैठेला हता पण भूख क्या ए समझे छे समाम टेक ने, बाधा ने, आखडी ने, धर्म शास्त्रनी मोटी मोटी वातों ने भूखे थोकरे चड़ावी हती अहीं, खावू ए प्रथम धर्म बनी गयो हतो नींद न जाने टूटी खाड, भूख न जाने जूठा भाद काडूने राजुए विनव्यो तमे तो केता ताने, कि आ कोठार मा आपणा धान छे तो बची माजन आले छे ने, लेवू छे एमा शरम शानी गणे एने तो खरीज ने, ने आपणा छे एटले तो उल्टानी वधारे शरम आपणा धान ने तो आय आपणे हाद धरवानो, भीक मांगवानी लो हेडो, एव बदू गणे आवगर उठो, नकर हुए नथी जवानी जव तो जेने तमारा सोगन छे आबे छोकराय भले भेगा मरी जता लोचो वडी ने पड़ेला काडूने उठेज छूटको थयो पण एक शर्ते, हूँ तारी साथे आवू ते भले, बाकी हाद तो नथीज धरवानो नधर्ता, तमारी वती हूँ धरिश पच्छी तो खरूने माजन तडपद, काडू खेडूत छे पोतेज उगाडेला अनाज शेठना कोठार मा पड़े आछे काडू पोता अनाज अनाज ने बीजा पासे मागवा मा शर्म अनु भवे छे तेने भीक समझे छे घणा लोको भूख ने शर्ने थाई गया छे अने टेक ने छोड़ी धर्मादानू अन लेवा पहुची गया छे परन्तु काडू हजू अडिखम छे, अणनम छे काडू आ भूख सामे क्या सुधी जजू मी शक्षे अरे गांडी, काडूनी उंडी उत्री गएली आँखो मा बहार निकडी आवेला जडबाना पेला हाड का उपर आस्य जेवूं काईक फरी रहूं खोल्यो, आ दोड पाशेर खेचडी जिवाड शे एम तुमाने छे अरे बशेर आले तोय मारू पेट तो नथी भरावानू आगल थता उमेरियू ने तु एम जाने छे के वर्साद आवानों छे आतो पर्थमी नो पल्लो थवा बैठो छे भूंडी, नथी आपन जिवाना के नथी जिवाना माजने या शुकाम भूंडी आ मर्ती घडिये कणबी ना दिकरा पासे हाथ धरावे छे ना ना राजू, तु एकली जा हूं तो नथी जाबवानू ने ए थम भी गयो दूर देखाती पेली दरिद्र नारायनोंनी लांबी कतार तरफ आसू विहोणी रडती आँखे ताकी रहो स्त्री पुरुषोना ए अर्धनगना हाडपिन जरूमा पटेल हता ने ब्राम्मनों हता कोई-कोई वाणिया माँ पन हता जारे ठाकरडानी तो मोटी संख्या हती घाची ने सिपाई आर माँ सेल भेल हता पने बद्धाय माँ जाजो भाग तो हतो खेडू तजने काडूना पग जाने जड़ाई गया भगवान ने जीवतो राखो हशे तो मोखाना छोडा आएज आ मर्ती घडिये कणबीना दिकरा पासे हाद धरावे छे काडू कणबी छे, पटेल छे, खेडूत छे खेडूत अन उगावी जगतने आप तो हवा थी जगतनो तात गणाई छे परन्तु भयानक दुशकाल मा खेडूतो पायमाल थाया छे खावाना सांसा छे, अन नथी मौत सामे ओभू छे आवी घडि मा पण जगतना तातनी खुमारी अकबंद छे खेडूत तो आपे मांगे नहीं एवु मान तो काडू, हाथ लंबावा तैयार नती नशो चड़ावता मौखाना छोड़नी छाल खाईने बैबान थवा तैयार छे पण हाथ लांबो करवा, मांगवा तैयार नती पण मारी साथे तो चालो कि मने तमारे भूखे मारी नाखवी छे तमारा बै साड़ाओनों विचार करो राजू करगरती हती मारे वादे तमे शुकाम मरो लेहेड अने वड़ी एणे पगू पाड़े पासे जता एणे चारे बाजू नजर फेरवी उचा ओटला वाली मंदीर नी परसाल मा सुन्दर जीशे आख मीचाई जाए एवा कपडा सफे दोतियूं अने अंगरखूं सोनेरी तला वाली राती पागडी ने गळे दुपट्टो वगेरे पोशाक मां शोबता गोल तक्याने अधेली ने गादी पर बैठा चे बीजा महाजनों पन आसपास गोठवाईला चे तोटादार तमंचा साथे एक तरफ खुर्शी धाडी फौददार बैठा चे तो हवालदार पिली कार्तूसी बंदूक साथे चारे बाजू नजर फेरव थो तोलाट नी बाजू माँ गोठवाईलो चे किटलाक सिपाई लाकडियों साथे फरी रहा चे आवनार आओने छल्ले काडे चे लेनार ने चेतमनी आपे चे जो बूल चुके फरी थी आवेओ तो छाती माँ टोटोच समझी लेजे राजू ने पेला छेडे पहुचाडवा जता कालू ने आखे एवा माना सो नजरे पड़या के जैने खडा माथी उज़काई एटला दाना ब्राम्मनों ने दान करेला तो वली घरमा धान नाखवानी एक वख़त जग्या ना हती एवा एमा उभात अरे नानी सरकी लूट फाटने शरम मानना रो ने भाईनू दिधेलू न लेना रोय कंगाल बनीने हारमा पड़यो हतो अरे रे बूखज भूंडी चे नई नकरवडी कालूनी आखो भीनी थाई आवी जरे विचार तो अनेक उठता हता जेना धणी आगल दुनिया आखी भलबला राजा माराजा ने शेठियाओ हाथ धरता आवता एना धणी ने आजे हाथ धरवानों ने ते एक डोड पाशेर खिछडी माटे धीक बड़ियो ए अवतार ने धीक बड़ियों ए जिवों ए पणावा विचार वालव एक कालूज नहतो बीजा एक इट्ला खता जेहीं डोकाया नहता शंकर्दा ने रणछोड जीवता होत तो ए बीजू गमेते करत पणाम हारे पड़िने आखी दुनिया देखे ए रिते हाथ तो नज लंबावत पणाज भुंडी छे नहीं पेट करावे वेट ए कहवत तमे सामणी जहशे पेट नो खाडो पुर्वा मानस दिवस रात दोड़ियाच करतो होई छे भूख मानस पशू पंखी पासे शूशू नथी करावती शेठियाओ अने मूटा महराजाओ ने जारे अननी जरूर पड़ती त्यारे खेडूत पासे हाथ लंबावता एज खेडूत आजे अनन लेवा हाथ लंबावी ने हार बंदु भाचे भूख अज भूंडी छे पन काडू जुदी माटी थी घडाएलो हतो तेना जिवा बीजा पन हता जे भूखे मरी जवूं पसंद करता हता पन हाथ लंबावा तैयार नहता राजू तथा पिला बे छोकरा ने लाइन मा उभा राख्या न राख्या ने तरतत काडू पाचो वड़ी गयो सिप्पाई ए टोक्यो ए ठूटिया क्या जाय छे एम क्या ते मारा मुकाम पर काडू ए पाचल जोया वगरज कहिऊ वक तो चालू जहता अरे उभोरे ए जरक सुनता नहीं है काडू उभोरे गयो कहिऊ पण मारे नथी खाऊँ धर्मादू पची केम नथी खाऊँ आ बदा लेचे ने तू केम नले मोटो लाट थाई गयो एम काडू ने तो आ जबर दस्ती नवाई नी लागी ने टंग बन्यो लाट होत तो लेत पण कणबी छू एटले नहीं लओ तू तुटी जैश तोई नहीं लओ चापी दे वो होय तो चापी दे टोटो आउभो पण कणबी छू एटले नहीं लओ अनाजना कणबी बी तरीके उप्योग करे एकणबी कणबी एटले पटेल खेडूत खेडूत तो जगत नो तारण हार होय एतो जगत ने अन्न आपे जगत पासे थी अन्न ले नहीं काडू पोतेज कहेचे हूँ मोटो अमलदार लाट भोत तो जरूर्थी धर्मादू लई ले पण हूँ दान आपना रोचू पण बीचू एटले नहीं लओ साचूच छे कृष्णना दर्बार मा गयला सुधा मा याचक वृत्ती धरावे छे एटले कैक मांगवू होए तो सुधा मा मांगी शके कृष्ण सुधा मा आगल कैक मांगे तो केवा लागे काडू सामे धर्ती ना जाया सामे ताकी रही खुद पेला फौजदार औने सुन्दर जी शेठे उची डोक करी ने सिपाई कहीं गड़दा पाटू करे ते पहला तो एमने एक महाजन्ने मोकली काडू ने पोतानी पासे बोला वे औने पूछियू केम भाई पटेल तू आप पेटियू नथी लेतो काडूशो जवाब आपे ने आपे तो एना मन्थी तो खातरी हती कि आ लोको एना जवाब ने कणबीना दिल ने नहीं समझी शके सामे पड़ेलो आ धान नो ढगलो अमारो एम कहीश तो उल्टो टोटो चांपी देशे ने वलशे काई नहीं अरे वलेशू नहीं जो आ बद्धा धान ना धनियों हाथ धर्वाने बदले उगा में तो तो आ बंदूक वाळाए नास्वा माडे उभी बुछडिये पेट यूं एटले पेट पूर्टू अनाज अने काई शा विचार माँ बड़ी गवशे बाई मने तू जबाद तो आप सुन्दर जी शेठना शब्दो मां मिठा शती है याने सुवाडू सुवाडू लागे एवू कैक तपक तुँ हतू ने तेथीस तो काड़ू नी पेली आग भरी आखो माथी टप टप करता आसूज खरी पड़िया शू कहूं शेट छाती सामे अमारा राज कमायला अधान ना ढगला जोईने हमारा काड़ जा शून कहता पण हशे कहे ते पहला तो डुसकू निकड़ी पड़ियू ने द्रुसके द्रुसके रड़ी उठ्यों आवडा मुटा शेट महा जनोंने फोद्दार आगल जै सवाल जवाब करता काड़ू ने जोई दूर उभेलो नानो बोली उठ्यों तो धर्वो त्यारे हवे रोवाशू बैठो चे पणा शब्दो ए सुन्दर जी शेट ने जरा खाटा करी मुख्या अरे पिला फोद्दार ने दाज चड़ी पण नाना ना इटला वड़ी सद्भाग्य के एने बोलतो एने देख्यों ना हतो ने त्या वड़ी सुन्दर ज शेट बोलता थाया हूँ जानू चुजू आन के तने ताराज धान माटे हाथ धरता शरम आवेचे पन अमने सदावरत खोलता एट्टी शरम आवेचे समस्त पृत्वीनू पालन करनार ने अमेते क्या सुधी पाढ़वाना ची आतो मेगरा जाने पाणी पोंचाडवा पर शू थाय गांडा खुद्रत आगल आपन बधाय लाचार छी जो तु एकवार मारी सामे जो काडवे उंचे जोयू तने मलाकतू होए क्या धर्मादा शे हाथ धरता तने संकोच थतो होए तो कालती तु आ ओठला पर आवी ने जाडू मारी जजे ने मुखिया जी पासे थी गादी तकिया मांगी ने अहीं पातरी देजे पची तो बसने पची तने एम नहीं थाय ने के हूं मफद धर्मादा खाऊंचू उठला शेट ने पोताना पिला विचार जाने बालिश लागवा माड़या शेठनी मोटाई ने माथे चड़ावी के आख वाटे वंदी र चारा जिवा बीजा होए तो एमने समझावजे के जे के तमारू छे ने तमने आपिये छे एमा धर्मादा जे ओ काईज ना थी काड़ू ए डोकू हलावी एसान मानवाना शब्दो न सूजता सुन्दर जी शेठने जे शिरिकृष्ण करीने चालतो थायो लाइन मा जईने खड़ो थायी गयो अमारू छे ने अमारे लेवू छे मारू ये आमा हशेस तो पिला वल्ला वाडा क्यारडा नी मारी शाल हाथ मा फेरवेली ने रमाडेली ए शाल ना चोखा ओलखी काड़ू वीनी देखाड़ू को तो सिपाई ने तो कौण जाने कैम पण काड़ू जाने आखनो पाटो अने ते जाने मर्चानो हतो पण फौददार जैने सलाम भरता हता एवा खुद शेठनी ज एना पर महरबानी उतरी हती अरे मोढ़ा मोढ एना थी वातो करी पची एने करीपन शूर शकाए ने ए लोक काड़ू उपर थी दाज बीजा उपर उतरी रहा पालनहार जोया होय तो बराबर हार मा उपोरे ए दोड़ पाशेर खिचडी फाटेला धोतिया नी फड़क मा लई ने रवाना थता काड़ू हा तो बावाना बे बगड़या एना जे वो खेल थयो एक ए खोयो ने जीव पन खोवानो काड़ू नी बाद कोटी नहाती अत्यार सुधी तो पाशेर डोड़ पाशेर पन मकाई कोदरा सरखू नकुर धान मलतू तू जारे आ तो काड़ू ना ज शब्दो मा कहिए तो एक उड़कार खाता माज आ दोड़ पाशेर खिजडी हजम। ने वाट जोती उभेली राजू ने कहिँ। फिला केनारे खरूच कहिँ छे के रामतारी केवी गती के कुण कमाए कौनी वती। आपणू तो कपाड़े काणू छे ने आक खोबोई काणो निकल। राजू चीडा जो हवे आवो कशो बबडाट करयो तो अड़धा तो आम गणी-गणी नेज मरवा पड़े आशो। तमारा डिल्स आमे तो जुओ। तमने खबर छे डाकण माँ डाकण कून छे जानो छो। काड़ू ने तो राजूनी गालोई मीठी हती। जारे आठपको हतो ने ते मीठो। हस्ता हस्ता वच्चेज बोली उठ्यो। डाकण तो भूग छे पण। राजू त्यारे रमुजमाना हती। बोली उठी। ना। डाकण चिंता छे। मानवी ना काड़जा ने खोतरी खा काड़ी। शिखा मन दी दी। हाँ भाई हाँ हैंड अवे ये बदो लवारो नई करू। आम कहतो काड़ू वड़ी पाचो गंभीर बन्यो। बनी जवायू। बोल्यो। पण भूंडामा भूंडू शूचे ए जाने छे तुू। भूख शूँते। ना, हुई भूख ने भूंडामा भूंडी कहतो तो, पण एना थी ये भूंडू, आज एक बीजू भाळीू। काड़ू ए दोतियानी पेली पोटली उपपर थी नजरूंच की, राजू सामे मांडी। आर पार ताक तो होय एम जोई रहता पूचियू। तने खबर छे। भूख थी ये भूंडी भीख छे, भूख तो हाड मास गाली नाखे छे, पणा भूख तो काडू जाने बे भान मा एकलो एकलो लवतो हतो। राजू खरू कहूंचू। आपना गुमान ने आत्मा ने ओगाली नाखे छे, पाणी करी दे छे, ने याद राख छे। भूख भीख दुश्काल मा मरी गयला लोको छुटी गया हता, पन जे जीवता हता, तेमनी हालत अत्यंत खराव हती। राजूना मते चिंता डाकन हती, जे मानस ना कालजाने कोतरी खाती हती। काडू पहला भूख ने डाकन कहतो हतो, भूंडी कहतो हतो, पना जे पाशेर खिचडी माते हाथ लंबाव्या पछी, तेने भूख करता ये भूंडी भीख लागी हती। भूख मानस ना शरीर ने हाड मास ने ओगाली ना खेशे, जे भीख मानस ना गर्वने अने आत्मा ने ओगाली ना खेशे। भीख मागनार व्यक्तिनी खुमारी, तेनो गर्व, तेनो अभ तेम धमकावता बावडू जाली हडसे लियो। तमे छाना माना घेर हेडो घेर नकर। पणा आ साथेज एनो अवाज डिलो पड़ी गयो। शूं काम बधा भेगा था इने मारो जीव खाऊ छो। कहता पहला बे छोकराने हडसे लिया। आना करता तो हूज मरी गई हो तो राजूना कंटाडा आये काडूने भान मा आणयो। पच्ता तो होय तेम लाचा रवाजे कई हूँ। तारा समखाई ने कउचू राजू। अवे थी हूँ आवो काई लवारो करू। तो जैने भगवान पूछे जो। तो हेडो चाना माना ने काडू आग्न्यांकित पुत्रनी जैम आगल थाई गयो। फिला बे चोकरा साथे चालवा लागयो। पाडू ये न बूलवाना सोगन खादा हाता। बाकि एनू अन्तर तो पाचा फरता ने शेरियों मा भटकता उताना बांदबोनी हालत जोईने बढ़े जतू पपडे लते ने देदारे तो बेहाल हताज। ने तेमा आज वली पेटियां लिधा हाता। बिखारियोंना टोडाज बराबर। ने काडूनी आखमा थी डब-डब करता आसू सरी पड़या। मनमा मनमा कही रहो। अड़दो अशाड गयो तोय ना आवयो। त्यारे हवे ख जोड पाशेर खिचडी वड़ी शुंकां। हवे तो जींकवाज माण। नथी वेठाता। राम भूखोय नथी वेठाती ने आ भीखोय। माटे जींकवाज माण। पन मकाननू ओटलो चड़ता। खुद काडूद जिकाई पड़यो। पची ये तो गरम विचारोंने लि पड़यो के गमेते कारणे हुए।